Hello everybody, welcome to Mystic World 1111। ये आप लोगों की quick energy update है और हम देखेंगे कि आपके पर्सन आज आपके लिए कैसा फील कर रहे हैं और क्या सोच रहे हैं। ये सारे स्टार साइंस की रीडिंग होती है, ये एक शॉर्ट रीडिंग है और बिल्कुल timeless है। सो शुरू करते हैं। सो, मैंने अपनी आज की पहली जो वीडियो थी दोपहर की, मैंने उसमें अनाउंस किया है कि अब सैटरडे और संडे को वीडियो नहीं आया करेगी, ब्रेक हुआ करेगी, छुट्टी हुआ करेगी। सो, बाकी फाइव वीक डेज़ में वीडियोस आया करेंगी। सो, जिन लोगों ने वहाँ पर नहीं सुना, मैंने यहाँ पर भी अनाउंस कर दिया है ताकि आप लोग परेशान ना हों कि क्यों वीडियो नहीं आ रही है। सो, अब आपको पता है। वन मोर कार्ड स्पिरिट, वो कैसा फील कर रहे हैं, क्या सोच रहे हैं। Wow, okay. Bottom of the deck पर हमारे पास आ गया है सेवन ऑफ वॉन्ड्स। अब इसके दो मीनिंग्स हो सकते हैं, वो ये कि आपके पर्सन डिफेंसिव हो जाते हैं कुछ बातों पर, आप कोई क्वेश्चन करते हैं उनसे, कुछ पूछते हैं, कन्फ्रंट करते हैं उन्हें किसी चीज़ पर, तो वो डिफेंसिव हो जाते हैं, उनके पास जवाब नहीं होता है, फाइट करने लग जाते हैं आपसे, नाराज़ हो जाते हैं, कुछ ऐसा हो सकता है। बट इसका दूसरा मीनिंग ये भी है कि ये इंसान चाहे अगेंस्ट कोई भी आ जाए आप लोगों के, ये इंसान आपके लिए भी फ़ाइट करना चाहते हैं, ये इंसान आपके ऊपर गिव अप नहीं करना चाहते हैं। और इसका तीसरा मैसेज ये भी हो सकता है कि हो सकता है वो आपके साथ इन एंड आउट होते हों विद this card. यूँ कह लें कि आपको ऐसा फील होता होगा कि वो आपके साथ सीरियस नहीं है, या वो आपके साथ कुछ एक्सक्यूज़ेस देते होंगे, आपको बहाने बनाते होंगे कि मेरी तो फैमिली बड़ी स्ट्रिक्ट है, ऐसे है वैसे है। इसका मतलब इस कार्ड का यहाँ पर ये भी है कि ये इंसान किसी के भी प्रेशर में आने वाले नहीं हैं, आपके पर्सन किसी किसी के भी प्रेशर में नहीं आते हैं, ये अपनी मर्ज़ी के मालिक हैं, जो इनका दिल करता है वो ये करते हैं, कोई इनको रोक नहीं पाता है। और अगर इस वक्त ये आपको एक्सक्यूज़ेस दे रहे हैं ना कि मेरी तो फैमिली ये कहेगी, मेरा तो घर में ये है, मेरे तो यहाँ बहुत स्ट्रिक्टनेस है, हमारा तो रिश्ता बड़ी मुश्किल से होगा, अगर ये कोई इस तरह की बातें और एक्सक्यूज़ेस आपको दे रहे हैं तो वो झूठ है, ये याद रखिएगा। ये इंसान झूठ बहुत बोलते हैं आपके साथ छोटी छोटी बातों पर। मैं ये नहीं कह रही कि कोई बहुत शेडी बिजनेस कर रहे हैं ये आपसे छुप कर, बट I feel कि ये इंसान आपसे झूठ बोलते हैं काफ़ी छोटी छोटी बातों में। आ, इसके अलावा अगर जहाँ तक बात है उनके दिल में आपके लिए फीलिंग्स की, पैशन की, अट्रैक्शन की, वो सब तो है, और ये इंसान बहुत अट्रैक्टेड हैं आपकी तरफ, और वो ये सोचते हैं कि आप परफेक्ट हैं, यानी यानी आप में कोई कमी नहीं है, ऑब्वियसली आपकी अच्छाई को मानते हैं ये इंसान। बट I feel कि अगर कोई प्रॉब्लम चल रहा है तो वो आपके पर्सन की एंड से चल रहा है, because वो काफ़ी ज़्यादा उनको फ्रीडम पसंद है, वो आज़ाद रहना चाहते हैं, उनको पसंद है कि लोग उनकी तारीफ़ें करें, लाइनों में लगे हों उनके लिए, हो सकता है। ख़ास तौर पे अगर आपके पर्सन मेल हैं, इवन के फ़ीमेल भी हों तो, वैसे तो आजकल मेल और फीमेल वाला कोई कॉन्सेप्ट ही नहीं है ऑब्वियसली, जैसा कि चल रहा है हमारी, तो I feel के मेल हो या फीमेल, आपके पर्सन के अंदर एक ये चीज़ है कि उन्हें बहुत सारे लोग पसंद कर रहे हों, उनकी तारीफ़ें कर रहे हों, उन्हें अप्रिशिएट कर रहे हों, आगे पीछे you know लड़कियां घूम रही हों या लड़के घूम रहे हों, उनको अच्छा लगता है। सो, उन्हें पसंद है कि जब आप भी उनको उनकी तारीफ़ें करते हैं, उनको प्रेज़ करते हैं, उनको अच्छा लगता है। सो, ये इंसान चाहते हैं कि आप उनके आगे पीछे घूमें, उनसे प्यार का इजहार करें। इसका ये मतलब नहीं है कि आप करें, तो बस जो उनकी सोच है मैं वो आपके साथ शेयर कर रही हूँ। और इसका ये मतलब नहीं है कि वो कोई बुरे इंसान हैं। I just feel कि बस ये आपके पर्सन को अच्छा लगता है कि वो ज़रा लाइमलाइट में हों। आपके पर्सन को पसंद है कि अटेंशन उनके उनकी तरफ हो, सबकी अटेंशन सीकर हो सकते हैं आपके पर्सन। बट जहाँ तक आपके लिए फीलिंग्स का सवाल है, ये इंसान आपकी वैल्यू भी जानते हैं, आपकी वर्थ भी जानते हैं, चाहे इन एंड आउट हों, जो मर्ज़ी कर रहे हैं ये इस वक्त, इनका बिहेवियर जो भी है आपके साथ थ्री डी में, I don't know, लेकिन ये इंसान जानते हैं एग्जैक्टली कि आप आ, क्या डिज़र्व करते हैं, आपकी क्या वैल्यू है, ये इंसान जानते हैं एग्जैक्टली। सो ये इंसान बड़े एक्साइटेड हैं फ़िलहाल, आपके लिए बड़ी अट्रैक्शन है इनके दिल में, एंड वो तो आपसे मिलना चाहते हैं, आपसे बस बातें करना चाहते हैं, आपके साथ टाइम स्पेंड करना चाहते हैं ज़्यादा से ज़्यादा। हो सकता है कि ये कनेक्शन अभी शुरू हुआ है कुछ लोगों का और फायर बहुत ज़्यादा है, बड़ी अट्रैक्शन है और बड़ी मुलाकातें हो रही हैं। So maybe you need to slow down a little bit. शायद ये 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 जो एनर्जीज़ यहाँ पर आई हैं इसलिए भी आई हैं कि अगर तो कनेक्शन आपका नया है तो थोड़ा सा स्लो लेकर चलें एनर्जी को, क्योंकि आपके पर्सन अभी बहुत एक्साइटेड हैं, बहुत सातवें आसमान पर एक्साइटमेंट है, अट्रैक्शन है, तो बहुत ज़्यादा अगर आप अवेलेबल अभी से हो जाएंगे तो वो एक्साइटमेंट एकदम झाग की तरह बैठ भी सकती है। सो अट्रैक्शन को हमेशा रखना एक कनेक्शन में, ये भी एक आर्ट है, ऑब्वियसली रिलेशनशिप्स एक आर्ट हैं। सो एनीवे ये इंसान काफ़ी आपके बारे में सोच रहे हैं और एक्साइटेड हैं आपको लेकर। सो ये आपकी quick energy update थी। कुछ भी आपके लिए हेल्पफुल रहा मुझे ज़रूर बताइएगा कमेंट सेक्शन में। I'll see you in my next video. Till then, love you lots. Bye bye.